नमस्कार, मैं हूं सौरभ पांडे और आप देख रहे हैं Dainik Jagran. रूस और यूक्रेन के बीच पिछले दो साल से भीषण युद्ध जारी है। रूस ने इस युद्ध में यूक्रेन के एक बड़े इलाके को अपने कब्जे में ले लिया है। वहीं रूस को भी इस युद्ध में गंभीर नुकसान पहुंचा है। इस पूरी लड़ाई में रूस के हजारों सैनिक मारे गए हैं। अगर पश्चिमी देशों के आंकड़ों की बात करें तो इस युद्ध में रूस के लगभग 3 लाख से ज़्यादा सैनिक मारे जा चुके हैं। इस कारण रूस की सेना में सैनिकों की कमी पड़ रही है और ये लोग अब अन्य देशों से लोगों को लाकर अपनी सेना में भर्ती कर रहे हैं। अभी कुछ महीने पहले बड़ी संख्या में नेपाल के गोरखा सैनिक रूस की सेना में भर्ती हुए थे और युद्ध में कुछ लोग मारे भी गए थे। हाल ही में रूस से खबर निकलकर सामने आई है और खबर ये है कि रूस में कुछ भारतीय फंसे हैं जिन्हें गलत तरीके से रूस की सेना में भर्ती किया गया है और अब इन्हें युद्ध के मैदान में भेजने की तैयारी है। रूस में फंसे इन भारतीयों ने अपना एक वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर किया है जिसमें इन लोगों की तरफ से ये सब कहा जा रहा है जो मैंने आपको बताया है। आप भी सोशल मीडिया पर वायरल इस वीडियो को देख सकते हैं जिसमें ये लोग खुद कहते हुए नजर आ रहे हैं कि ये लोग रूस कैसे पहुंचे और उनके साथ वहां क्या-क्या हो रहा है।
नमस्कार, हम सब साथी रशिया घूमने के लिए आए थे नवे साल पर और हमें यहाँ पर एक एजेंट मिला, उसने हमें यहाँ पर घुमाया फिराया रशिया में और वो बाद में हमें बोला कि मैं आप सबको बेलारूस के लिए ले चलता हूँ, वहाँ पर आप सबको घुमा फिरा के लाता हूँ और वो हमें बेलारूस लेकर चला गया। हमें इस बात का नहीं पता था वहाँ पर वीज़े की ज़रूरत होती है, वो हमें ऐसे ही लेके चला गया और वहाँ जाकर हमसे वो पैसे मांगने लगा। मतलब जो उसने पहले पैसे मांगे थे हमने वो दे दिए, उसके बाद और पैसे मांगने लगा, हमारे पास और पैसे नहीं थे। उसने हमको ना वहीं पर बेलारूस हाईवे पर छोड़ दिया और वहाँ फिर हमको पुलिस ने पकड़ लिया। पुलिस ने पकड़कर रशिया आर्मी को दे दिया हमें। रशिया आर्मी ने हमें पता नहीं कहाँ पर रखा, तीन से चार दिन रखा और हमारे आगे एक हमारी भाषा वाला बंदा आया, मतलब उससे फ़ोन पर बात करवाई और हमारे आगे शर्त रखी, या या तो आप सबको दस साल की जेल होगी या फिर हमारे साथ एक कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लो जिसमें आपको कुछ नहीं करना है, आपको मतलब हेल्पर की जॉब मिलेगी, खाना वगैरह बनाने में या ड्राइवर वगैरह की कोई ऐसी जॉब मिलेगी, आप हमारे साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लो। तो हमने वो कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, वो उनकी भाषा में था, हमें नहीं पता था उसमें क्या क्या लिखा है। और उसके बाद उन्होंने हमें ट्रेनिंग सेंटर पर डाल दिया, वहाँ हमें जाके पता चला भी हमारे साथ धोखा हुआ है, उन्होंने हमें आर्मी में भर्ती कर लिया है। वहाँ पर हमारे साथ ट्रेनिंग दी गई। ट्रेनिंग देने के बाद हमें यहाँ पर यूक्रेन छोड़ दिया गया। यूक्रेन हमारे साथ हमारे जो साथी थे उनको ना फ्रंट लाइन पर डाल दिया गया है, हमारे साथ और भी साथी थे और हम सात बंदे हैं जो कि एक या दो दिन के अंदर हमें भी कह रहे हैं कि आपको फ्रंट लाइन में डालेंगे और आप सबको युद्ध लड़ना पड़ेगा।
हमारी, हम बिल्कुल भी युद्ध के लिए नहीं तैयार हैं। हमें किसी को भी अच्छे से बंदूक भी नहीं पकड़नी आती और ये हमें फ्रंट लाइन पर डालना चाहते हैं।
इन सात लोगों के अलावा कितने भारतीय रूस में फंसे हैं, इस पर अभी कुछ कहना मुश्किल है। सुना जा रहा है कि रूस यूक्रेन युद्ध में एक भारतीय की मौत भी हो गई है। भारत के हैदराबाद शहर के रहने वाले 30 साल के असफान की मौत हो गई है। असफान को एक एजेंट ने सिक्योरिटी हेल्पर की नौकरी बताते हुए रूसी सेना में शामिल कर दिया था। असफान के परिवार ने हैदराबाद के सांसद असदुद्दीन ओवैसी से मदद की अपील की थी। ओवैसी ने इसके बाद मास्को में भारतीय दूतावास से संपर्क कर असफान के बारे में जानकारी ली थी, तो अधिकारियों ने युद्ध क्षेत्र में उसकी मौत की पुष्टि की थी। भारत के विदेश मंत्रालय ने भी ये स्वीकार किया है कि कुछ युवाओं को रूसी सेना में शामिल किया जा रहा है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने इस बात को स्वीकारते हुए कहा है कि भारतीयों को कुछ एजेंटों के जरिए रूसी सेना में भर्ती किया जा रहा है। इसके अलावा अभी भारत के विदेश मंत्रालय की तरफ से इसका कोई बड़ा जवाब नहीं आया है। इन सब घटनाओं को देखकर भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर की एक स्टेटमेंट याद आती है, जिसमें उन्होंने कहा था कि ये एक ऐसा समय है जहां हर भारतीय युवा को विदेश नीति में समझ रखनी चाहिए। ऐसा करने से प्रत्येक युवा उस देश में जाने से बचेगा जहां कोई युद्ध होने वाला हो या फिर हो रहा हो। विदेश नीति में समझ रखने से हमें दुनिया के विभिन्न देशों की जानकारी होगी और जो देश किसी संघर्ष से गुजर रहे हैं वहां हम लोग जाने से बचेंगे। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो उसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और अगर आपका कोई सुझाव है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।